सुबह आते हैं, शाम को, दोपहर को आते हैं, शाम को आते हैं।
Hathras में कथित satsang और 123 लोगों की मौत के बाद अब लोग कह रहे हैं कि बाबा परमात्मा है, वो ब्रह्मांड का स्वामी है, उसने इस संसार को रचा है, वो कैसे अपने भक्तों की मौत का कारण हो सकते हैं। satsang में जिन लोगों की मौत हुई उन्हें तो मोक्ष मिल गया। नारायण साकार हरि के इशारे पर तो पूरी सृष्टि की रचना हुई है। ये सारी बातें केवल वो नहीं जो बच गए, बल्कि वो लोग कह रहे हैं जिन्होंने इसमें अपनों को खोया है। किसी ने पत्नी को खोया तो किसी ने बेटी को, किसी ने 20 साल बाद पैदा हुआ बेटा तक खो दिया, लेकिन फिर भी बाबा नारायण साकार हरि है।
आपके घर से भी कोई यहाँ पे गुजर गई हो?
देखिए मेरी बेटी है। हाँ, मेरी बेटी गुजर गई है।
फिर भी आपकी बाबा में पूरी आस्था है?
हाँ, बिल्कुल आस्था है, जीवन आस्था रहेगा।
नमस्कार, मैं राजीव चौधरी। कहते हैं आस्था इंसान को मजबूत बनाती है, लेकिन आस्था की चरम अवस्था इंसान को कमजोर भी बना देती है। आस्था पागल भी कर देती है और आस्था इंसान को भेड़ भी बना सकती है। सवाल इस बात का है कि एक सामान्य जागरूक इंसान बने रहने के लिए आस्था का पैरामीटर कितना होना चाहिए। इसके लिए दो उदाहरण हैं। पहला उदाहरण जापान से लेते हैं और दूसरा भारत से। अमेरिका में वेदांत का प्रचार करके भारत लौटते हुए स्वामी रामतीर्थ जी जापान गए। वहां उनका भव्य स्वागत हुआ। उन्हें वहां एक विद्यालय में आमंत्रित किया गया। विद्यालय में एक विद्यार्थी से स्वामी जी ने बहुत प्रेम के साथ पूछा, बच्चे तुम किसको भगवान मानते हो? बच्चे का जवाब था, जी भगवान बुद्ध को। स्वामी जी ने अगला सवाल किया, बेटा सुनो, अगर किसी दिन भगवान बुद्ध ने आपके देश या आपके ऊपर हमला किया तो आप क्या करोगे? स्वामी रामतीर्थ का इतना कहना था कि छात्र का चेहरा तमतमा उठा। स्वामी जी की बात सुनकर वो खड़ा हो गया और क्रोध से भर उठा। अपनी लाल लाल आंखों से घूरते हुए जोश के साथ उसने कहा, तब मैं अपनी तलवार से बुद्ध का सर काट दूंगा। बुद्ध उनके भगवान है, ये आस्था है। वो बुद्ध के विचारों से सहमत है, ये भी उनकी आस्था है। इसके कारण वो मन की शांति के लिए बुद्ध की पूजा करते हैं, यह भी उनकी आस्था है। लेकिन बुद्ध उनका या उनके राष्ट्र की हानि करेगा तो फिर भी वो उसकी पूजा करे तो ये अंधविश्वास है। अब Hathras में अंधी भीड़ की अंधी आस्था का बखान भी सुन लीजिए। दोनों उदाहरण आपकी समझ में आ जाएंगे।
परमात्मा है ही गुरु, गुरु तो दो हाथ पैर वाले होते हैं।
इनको आप परमात्मा मानते हैं?
हाँ, हाँ, नहीं हैं, मानते नहीं हैं। आपकी नज़र में कुछ भी हो। आज अगर बात आ जाए, हम परमात्मा के लिए जान देने को भी तैयार हैं।
जहां जापान के उदाहरण में आस्था थी, उसका कारण था यहाँ आस्था का चरम दिखाई देगा, लेकिन लॉजिक नहीं। आप इस टाइप की आस्था में तर्क नहीं कर सकते। जब आप इस टाइप की आस्था में तर्क करते हैं तो अंधी आस्था वाला इंसान हिंसक रूप धारण करता दिखाई देगा, क्योंकि आप उसके बने बनाए विश्वास को चुनौती दे रहे हैं। और ये विश्वास एकल हो तो टूट जाता है, लेकिन जब ऐसा विश्वास सामूहिक बन जाता है तो उसे तोड़ना किसी के बस की बात नहीं रहती।
दरअसल विज्ञान और धर्म ब्रह्मांड को समझने की दो खिड़कियां हैं। दोनों खिड़कियों की रोशनी के बिना ब्रह्मांड को नहीं समझा जा सकता। तो ऐसे में सवाल है कि आजकल ये खिड़कियां खोल कौन रहा है? सूरजपाल जाटव उर्फ नारायण हरि साकार बाबा के भक्तों के आप इंटरव्यू सुनिए, उनके बयान सुनिए। नब्बे प्रतिशत लोग एक दावा कर रहे हैं कि किसी का बच्चा बीमार था, किसी की पत्नी बीमार थी, किसी के माता-पिता बीमार थे, वो बाबा के कारण ठीक हुए। यानी एक चीज़ समझ आ सकती है कि नब्बे प्रतिशत लोग मरीज है, चाहे वो फिजिकल बीमार हो या मानसिक बीमार हो। तो इन्हें भक्त कहना भी ठीक नहीं है, ये बीमार लोग हैं।
हमें बीस बाईस साल हो गए वहाँ जाते हुए। हमारा बेटा आज उन्हीं की वजह से सही सलामत बैठा है, एक पैसे का इलाज नहीं तो इलाज करा कर बर्बाद थे हम लोग।
मेरी तन की बीमार पत्नी बीमार रहती थी, मैं इलाज कराता था उनका।
इधर सामने इधर।
तो मैंने ऐसे ही बोला, हे नारायण, हे बाबा जी पटियाली वाले, हमारी तन की पत्नी ठीक हो जाए तो आज नहीं आएंगे, अगले मंगलवार को आएंगे। तो मेरी तो आवाज़ प्रभु ने वहीं से सुन ली।
अगर बीमार है तो कथित बाबा के पास ही क्यों आते हैं? सवाल ये भी हो सकता है। दरअसल देश की आबादी बहुत है, अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा तो सरकारी राशन पर जिंदा बताए जाते हैं। बीमारी भी है तो देश में सरकारी अस्पताल उतनी संख्या में नहीं है जितनी इस देश को ज़रूरत है। प्राइवेट अस्पताल इतने महंगे इलाज करते हैं कि एक गरीब आदमी जाने से पहले सौ बार सोचता है। तो ऐसे में कमान इन बाबाओं ने संभाल ली। बाबा चमत्कार का दंभ भरते हैं। जब एक मरीज कहता है कि वो बाबा के चमत्कार से ठीक हुआ है, फिर दूसरा कहता है कि वो भी ठीक हुआ है, तीसरा कहता है कि उसे भी आराम मिला है, चौथा कहता है वो भी ठीक हुआ है, तो मनोविज्ञान के अनुसार पांचवा व्यक्ति खुद कहेगा कि उसे भी अब आराम है।
गुरसहायगंज स्टेशन पर भाई बहन बैठे थे, वो बाबा जी की बात करते थे, कहते मैं वहाँ गया, मैं ठीक हो गया। बहनों ने कहा मैं गया, मैं ठीक हो गया। तो मैंने उनकी बातचीत सुनकर।
तो वो खुद अच्छा फील करेगा, क्योंकि वो भीड़ का हिस्सा बनना चाहेगा, वो भी उस भीड़ का भक्त होने का दावा करेगा। जैसे आप देखते होंगे कि एक आम मुसलमान सर पर टोपी लगाता है, वो टोपी न तो पूरा सर ढकती और ना कान, लेकिन देखा देखी लगाते सब है, सिर्फ इस कारण कि एक मुसलमान दूसरे को ये एहसास करा सके कि वो भी कोई छोटा मोटा मुसलमान नहीं है, बल्कि बड़ा मुसलमान है। ठीक इसी थ्योरी पर लोग बाबा के मानने वाले हैं। ये थ्योरी यहीं से पनपती है। वो एक दूसरे को ये दिखाने का दावा करते हैं कि वो भी बड़े वाले भक्त हैं। ऐसे में सवाल है कि ये बीमारी और बाबा पनपते कैसे हैं? पहला तो यही कि आज के दौर में बच्चों में वैज्ञानिक सोच विकसित करने के उतने प्रयास नहीं हो रहे जितने होने चाहिए। दूसरा सबसे बड़ा कारण संयुक्त परिवारों का टूटना और नई जीवन शैली का अकेलापन। इन अवस्थाओं ने एक ऐसी स्थिति पैदा कर दी जहां हर व्यक्ति परेशान और बेचैन हो चला है, वो खुद को बीमार मानने लगा है। इन्हीं सामाजिक मनोवैज्ञानिक स्थितियों के बीच लोग जाने अनजाने ऐसे बाबाओं की ओर उन्मुख होने लगते हैं जो लोगों को हर दुख तनाव से छुटकारा दिलाने का दावा करते हैं।
जैसे ही एकाकीपन वाला इंसान बाबाओं के डेरों या आश्रमों में पहुंचता है, वहां भीड़ होती है, वो अपनी बात सुना पाता है, दूसरे की सुनता है, उसके मन का बोझ और अकेलेपन में पाली गई सोच का बोझ कम हो जाता है, जिसे वो बाबा का आशीर्वाद या कोई देवीय शक्ति या चमत्कार मानने लगता है। इस वर्ग के लोग आंखें मूंद कर दूसरे का अनुसरण करते हैं और अपने विवेक का इस्तेमाल करके निर्णय नहीं ले पाते। वे किसी काम को सिर्फ इसलिए करते हैं क्योंकि वो काम सालों से होता आ रहा है या उस काम को बहुत सारे लोग कर रहे हैं, और ये कभी नहीं सोचते कि उसकी उपयोगिता क्या है। दूसरे शब्दों में कहे तो ऐसे लोग सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, भावनात्मक अंधविश्वासों में जकड़े होते हैं। इन लोगों का आईक्यू बेहद कम हो जाता है और इन्हें बेहद आसानी से प्रभावित किया जा सकता है। ये तर्क संगत नहीं सोचते पर इमोशनली बहुत कमज़ोर होते हैं। इनके दिल में आसानी से किसी चीज़ के लिए लगाव या नफरत पैदा की जा सकती है। ऐसा होने पर ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं। इसके बाद आता है हायर क्लास का अंधविश्वास। इस क्लास में असुरक्षा की भावना कम नहीं है। इस वर्ग के लोग यूं तो आधुनिक होने का दावा करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वे एयर कंडीशन aashram वाले गुरुओं के यहाँ लाखों का चढ़ावा चढ़ाने से लेकर अपनी सफलता और असफलता की वजह लकी चार्म को मानने से भी गुरेज नहीं करते। भले ही पिछले कुछ दशकों में उभरने वाले किस्म किस्म के बाबाओं ने राष्ट्र के मुख पर कालिक पोतने का काम किया हो, अपने अनुयायी स्त्रियों के शारीरिक शोषण, हत्या, अपहरण से लेकर अन्य जघन्य अपराध करने वाले बाबाओं का प्रभाव इस कदर बढ़ता जा रहा है कि आम जनता को तो छोड़िए, सदिच्छा वाले राजनेताओं, अभिनेताओं, अधिकारियों, बुद्धिजीवियों इत्यादि वर्ग भी उनसे घबराने लगा है। आखिर इन बाबाओं के महाजाल का समाजशास्त्र क्या है कि राजनीति भी इनके चरण रज लेती है। दरअसल ये सब संगठित रूप से चलता है। जनता राजनेताओं को वोट देती है शिक्षा के नाम पर, स्वास्थ्य के नाम पर, रोजगार के नाम पर, सुरक्षा के नाम पर, लेकिन जनता ये चीज़ सरकार के बजाय मांगने जाती है बाबाओं के पास। यानी कोई बीमार है तो वो सरकार से गुहार लगाएगा, वो किसी बाबा के पास जाएगा। किसी का बच्चा फेल हो जाए तो बाबा के पास जाएगा। किसी को नौकरी चाहिए तो वो सरकार के बजाय बाबा से नौकरी मांगने जाएगा। घर के कलेश से लेकर सभी काम तो बाबा कर रहे हैं। वो परीक्षा में पास होने के टोटके बता रहे हैं, वो नौकरी के टोटके बता रहे हैं, वो बीमारी के लिए झाड़ा लगा रहे हैं, ताबीज दे रहे हैं। तो राजनेता इस कारण नहीं बोलते क्योंकि अगर ये बाबा नहीं होंगे तो जनता ये चीज़ सरकार से मांगेगी, तो इस कारण बाबाओं के चमत्कार को नमस्कार करने नेता भी चले जाते हैं, क्योंकि सरकारों की सारी टेंशन तो बाबाओं के दरबार में हाजिरी लगा रही है।
आपके दोनों आंखों में मोतियाबिंद है।
हाँ दोनों में था ये तो सही दिखाई दे रही है।
एक मोतियाबिंद हट गया, एक आंख ठीक हो गई आपकी।
हाँ इससे भी कुछ दिखाई दे रहा पूरा नहीं। बगलामुखी मैया की जय बगल बगलामुखी मैया की जय।
दोबारा बोलो, खोलो आंखें, देखो चारों तरफ।
बोलो माइक पे।
बगलामुखी मैया की जय।
क्या हुआ?
मेरी दोनों आंखें ठीक हो गई।
महान मनोचिकित्सक डॉक्टर सिगमंड फ्रायड ने बीसवीं सदी के शुरुआतों में चार दशकों में इंसान की धार्मिक अवस्थाओं पर बहुत शोध किया। उन्होंने नतीजा दिया कि आवश्यकता से अधिक धार्मिक व्यक्ति या तो अकेला हो जाता है या फिर हिंसक, और कई बार तो वो अपनी सोच से समाज का शोषण तक करने लग जाता है। यानी आस्था किसी बेहतर चीज़ की उम्मीद की अभिव्यक्ति का नाम है। इच्छा से ज़्यादा ये विश्वास के बहुत करीब है। लोग इस तरह विश्वास में काम करते हैं कि जब कोई गारंटी नहीं होती। इस कारण भारत का हिंदू समाज बाबाओं, बंगाली बाबाओं, डेरों से लेकर धर्म बदलने वाले गैंग की एक फसल बन बैठा है, जिसे काटने के लिए यूरोप तक की मिशनरीज शिकारी तैयार बैठे हैं। उन लोगों को जिन्हें बाबाओं में परमात्मा, ब्रह्मांड का स्वामी, तीनों लोकों का स्वामी नजर आ रहा है, ऐसे लोगों को भक्त कहे या बीमार, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए।